आज हम जानेंगे कि क्या दिशाएं भी शुभ और अशुभ होती हैं, क्या हर कार्य दिशा देखकर करना चाहिए, क्या कहती है AAGAM VAANI dishaon के संदर्भ में, ये हम जानेंगे आगे वीडियो में। पूर्व और उत्तर दिशा का महत्व बताते हुए आगम में कहा गया है कि साधु साध्वी इन सारे प्रसंगों पर पूर्व या उत्तर दिशा में अभिमुख होकर ही ये क्रिया करें। जैसे भव्य आत्माओं को दो दिशाओं का अवलंबन लेकर ही धार्मिक क्रियाकलाप करनी चाहिए, क्योंकि लोक व्यवहार में व्यवहार शुद्धि का होना भी अत्य-, अत्यंत आवश्यक है। पूर्व और उत्तर ये दो दिशाएं जैसे लोक पक्ष में महत्वपूर्ण है, वैसे ही अध्यात्म पक्ष में भी ये दिशाएं कुछ कम नहीं है। अब जानते हैं सबसे पहले पूर्व दिशा के बारे में। प्रकाश पुंज, चंद्र, सूर्य, ग्रह, नक्षत्र आदि पूर्व से ही उदित होते हैं, अन्य दिशाओं से नहीं होते। उनका उत्थान और उन्नति भी पूर्व से ही होती है। इससे जीव को प्रेरणा मिलती है कि वो भी सद्गुणों से उत्थान और उन्नति कर जगमगाते हुए ज्ञान के प्रकाश से विश्व को आलोकित करें। अब जानते हैं उत्तर दिशा के बारे में। इस दिशा से जीव को ये प्रेरणा मिलती है कि ध्रुव तारा उत्तर में ही रहता है, वो दूसरों के मार्ग का प्रदर्शन करता है और स्वयं अपने केंद्र में अटल रहता है। वो संबोधन करता है कि साधक तू भी अपने सुविचारों में अटल रहकर भूली भटकी जनता को मार्ग प्रदर्शन कर। जैसे सप्तर्षि ध्रुव तारे के चारों ओर भ्रमण करते हैं, वैसे तू भी निग्रंथ प्रवचन को लक्ष्य में रखकर आत्मा में पर्यटन कर। साधक को विकास, वृद्धि और अभ्युदय की प्रेरणा इसी से मिलती है। इन दो दिशाओं से ही साधक को मूक रूप से ऐहिक और पारभविक समुन्नति की प्रेरणा मिलती है। शेष दो दिशाएं अनिष्ट मानी जाती है। जैन आगमों में चार दिशाओं के चार लोकपालों का उल्लेख मिलता है, जैसे कि पूर्व दिशा का लोकपाल सोम, दक्षिण दिशा का यम, पश्चिम दिशा का वरुण, उत्तर का वैश्रवण जिसे कुबेर भी कहते हैं। सोम और वैश्रवण ये दोनों लोकपाल सौम्य दृष्टि और धर्म आत्माओं की रक्षा करने वाले हैं, इसलिए व्यवहार दृष्टि से ये दिशाएं प्रत्येक शुभ कार्य के लिए स्वीकृत की गई है। पूर्व और उत्तर इन दो दिशाओं के अभिमुख होकर सभी क्रियाएं करनी चाहिए, ऐसा स्पष्ट रूप से आज्ञा देने वाला स्थानांग सूत्र आगम है।
सम्यक दृष्टि के लिए आगम प्रमाण भी सर्वमान्य है। जहाँ प्रत्यक्ष अनुमान आदि प्रमाण कार्य सिद्धि में सहायक नहीं होते हैं, वहाँ आगम प्रमाण ही साध्य को पाने के लिए मार्ग प्रदर्शन करता है। सभी tirthankar साधना काल में इन दो दिशाओं के अभिमुख होकर ही साधना करते रहे हैं और केवल ज्ञान होने के अनंतर समवसरण में प्रवचन भी इन्हीं दो दिशाओं की ओर मुख करके किया करते हैं। जिस मार्ग का उन्होंने अनुसरण किया है वही मार्ग अनुयायियों के लिए भी प्रशस्त है। गुरुजनों की अनुपस्थिति में दो दिशाओं में से किसी एक के अभिमुख होकर शुभ क्रियाएं करनी चाहिए, किंतु उपस्थिति काल में उनके अभिमुख होकर ही शुभ क्रियाएं करनी चाहिए, फिर भले ही कोई दिशा हो। सिंगाड़ापति को चाहिए कि शुभ क्रियाएं करता हुआ वो दो दिशाओं को न भूले। श्रावक के लिए भी यही नियम लागू होते हैं। तो इस तरह से हर शुभ कार्य के लिए पूर्व और उत्तर दिशा का आगम में बहुत ज़्यादा महत्व बताया गया है। तो कितने लोग इस तरह से दिशा देखकर काम करते हैं, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।